नमस्कार दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे यूपी GK उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान के बारे में। तो इसमें हम तक अभी तक 19 चैप्टर खत्म कर चुके हैं। 19वां चैप्टर था आपका सहकारिता एवं श्रम रोजगार। ठीक, इसमें बात करेंगे हम लोग संग्रहालय। ठीक है, प्रदेश में कला एवं संस्कृति, इतिहास, पुरातत्व विज्ञान, औषधि, वस्त्र, वाद्ययंत्र आदि अन्य विशिष्ट विषयों से संबंधित दुर्लभ वस्तुओं के संग्रह हेतु लगभग 70 संग्रहालयों की स्थापना की गई। प्रदेश का सबसे प्राचीन संग्रहालय आपका राजकीय संग्रहालय लखनऊ में है। इसकी स्थापना 1853 में हुई थी। प्रदेश के अन्य प्रमुख संग्रहालयों का विवरण इस प्रकार है। उत्तर प्रदेश राज्य में लगभग 70 संग्रहालय हैं। वे कला, संस्कृति, पुरातत्व विज्ञान, इतिहास, औषधि, वस्त्र, वाद्य यंत्र तथा अन्य विशिष्ट विषयों से संबंधित हैं। इसकी राजकीय संग्रहालय लखनऊ प्रदेश का सबसे प्राचीन संग्रहालय है। इसकी स्थापना 1853 में हुई और इसकी शाखाएं लखनऊ, इलाहाबाद दोनों स्थानों पर स्थित हैं। सन 1860 में दोनों शाखाओं को मिला दिया गया। यहाँ अनेक दुर्लभ वस्तुओं का संग्रह किया गया। शोध कार्य, सुप्रसिद्ध विद्वानों के भाषण तथा जनता के लिए प्रदर्शनियाँ यहाँ आयोजित की जाती हैं। अनेक दुर्लभ वस्तुओं को खरीदा भी जाता है। मलिक मोहम्मद जायसी कृत पद्मावत, कौन सी? मलिक मोहम्मद जायसी की रचना है पद्मावत की सचित पोथी क्रय की गई कलाकृतियों में विशेष महत्व की उपलब्धि है। इसमें 337 रंगीन चित्र भी है। ऐसा समझा जाता है कि देवनागरी अक्षरों में लिखी गई पद्मावत यह प्राचीन पोथी है। इसका रचनाकार 1693 में। इसके अलावा अन्य संग्रहालय हैं उत्तर प्रदेश में। कौन कौन से? राज्य संग्रहालय लखनऊ, इसकी स्थापना 1865 में हुई। लखनऊ डिवीजन के तत्कालीन कमिश्नर कर्नल एल्बर्ट द्वारा की गई थी। 1883 में लाल बरादरी में यह संग्रहालय स्थापित हुआ। 1963 में यह नवीन भवन में स्थानांतरित हुआ। इस संग्रहालय के संकलन में लगभग 1 लाख से अधिक कलाकृतियां हैं। फिर आपका मथुरा का संग्रहालय या पुरातत्व संग्रहालय है। इसकी स्थापना 1874 में हुई थी, किंतु 1921 में सरकार ने इसे अपने अधिकार में ले लिया। इसमें 500 पुरातत्व वस्तुओं का संग्रह है। इसे कुषाणकालीन कला का सर्वोच्च संग्रह माना जाता है। फिर है आपका काशी हिंदू विश्वविद्यालय वाराणसी का भारत कला विज्ञान श्री राय कृष्णदास के निजी संग्रहालय से स्थापित भारतीय चित्रकारी, वस्त्र, रत्नाभूषण, मुद्राएं, टेरोकोई एवं पांडुलिपियां आदि इसमें संग्रहित हैं। फिर आपका सारनाथ संग्रहालय, इसकी स्थापना 1904 में की गई। इसमें ईसा से तीसरी शताब्दी पूर्व से 12वीं शताब्दी तक की पुरातन वस्तुओं की भंडार किए गए। फिर है आपका राहुल सांकृत्यायन संस्थान गोरखपुर में। इसमें मोहरें, मृदापात, सिक्के, मनके, प्रस्तर मूर्तियां एवं पांडुलिपियां का संग्रह है। फिर है आपका इलाहाबाद संग्रहालय, इसकी स्थापना नगर पालिका द्वारा 1931 में की गई थी। इसमें पुरातत्व कला एवं हस्तशिल्प की वस्तुएं संग्रहित हैं। फिर है आपका अगला राजकीय संग्रहालय झांसी। 1978 में अधिग्रहण संरक्षण, अभिलेखीय प्रदर्शन, प्रकाशन एवं शोध की दृष्टि से संस्कृति विभाग उत्तर प्रदेश द्वारा झांसी में राजकीय संग्रहालय की स्थापना की गई। फिर है आपका बरेली का पंचाल इतिहास परिषद संग्रहालय, यहाँ ऐतिहासिक महत्व की वस्तुएं रखी गई हैं। बुंदेलखंड छत्रसाल संग्रहालय आपका बांदा में है। इसमें बुंदेलखंड क्षेत्र की दुर्लभ वस्तुएं संग्रहित हैं। फिर है आपका मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय लखनऊ में है। 1957 में मोतीलाल नेहरू मेमोरियल ट्रस्ट द्वारा खोला गया। यहाँ बालकों के विकास के लिए ज्ञान विज्ञान संस्कृति संबंधित कक्ष हैं। फिर आपका राजकीय बौद्ध संग्रहालय कुशीनगर में है। इस संग्रहालय की स्थापना संस्कृति विभाग उत्तर प्रदेश द्वारा की गई। यह वनरसिया कला, कोपिया, देवदय, अन्य बौद्ध पुरास्थल एवं पावा नामक जैन स्थल से प्राप्त पुराशेष प्राप्त हुए। वर्तमान में यहाँ तीन विधिकाएं कला, विथिका छायाचित्रों में, बुद्ध विधिका विभिन्न मुद्राओं में बुद्ध की प्रतिमाएं हैं। फिर है आपका रामकथा संग्रहालय अयोध्या में, फैजाबाद में। रामकथा संग्रहालय आपका कहाँ है? अयोध्या। रामकथा विषयक चित्रों, संचित सचित्र पांडुलिपियों, मूर्तियों, रामलीला व अन्य प्रदर्श कलाओं से संबंधित सामग्री, अयोध्या परिक्षेत्र के पुरावशेष, दुर्लभ सांस्कृतिक संपदा एवं प्रदर्श कलाओं, अनुकृतियां एवं छायाचित्रों के संकलन व उनकी परिरक्षा करने के उद्देश्य से इस संग्रहालय की स्थापना 1988 में तुलसी स्मारक भवन अयोध्या में की गई थी। ठीक है। फिर आपका प्रांतीय हाइजीन इंस्टीट्यूट लखनऊ, प्रांतीय हाइजीन इंस्टीट्यूट लखनऊ, इसकी स्थापना 1928 में की गई। इसमें भौतिक शास्त्र, रसायन शास्त्र, निरोधक रोग, शरीर विज्ञान, जलापूर्ति शिविर, नालियाँ तथा पोषण से संबंधित अनेक प्रदर्शनीय वस्तुएं हैं। इसके अलावा राजकीय पुरातत्व संग्रहालय आपका कन्नौज में है। राजकीय स्वतंत्रता संग्राम सेनानी संग्रहालय आपका मेरठ, जनपदीय संग्रहालय सुल्तानपुर, राजकीय बुद्ध संग्रहालय आपका रामगढ़ ताल गोरखपुर, अंबेडकर संग्रहालय एवं पुस्तकालय आपका रामपुर में है। ठीक है। इसके अलावा महाविद्यालयों और विश्वविद्यालयों द्वारा संचालित अन्य संग्रहालय भी हैं। इसमें anatomy, pathology, pharmacology, forensic science, medicine, public health, zoology, geology, anthropology, biology, botany, commerce, Indian paintings, archaeology, अन्य विधिक विषयों की सामग्री संग्रहित है, जिनसे शोध कार्यों के प्रयासों में काफ़ी सहायता मिलती है, क्योंकि इन संग्रहालयों द्वारा जनता के लिए प्रदर्शनियाँ और विचार गोष्ठियों का आयोजन किया जाता है। फिर आप कुछ महत्वपूर्ण वन लाइनर में क्वेश्चन दिए गए, इन्हें भी देख लेते हैं क्योंकि डायरेक्ट पूछ लेते हैं। उत्तर प्रदेश का सबसे प्राचीन राजकीय संग्रहालय आपका लखनऊ है। उत्तर प्रदेश में लगभग 70 संग्रहालय हैं। सारनाथ संग्रहालय की स्थापना 1904 में हुई, याद रखना, सारनाथ संग्रहालय की स्थापना 1904 में हुई। इलाहाबाद संग्रहालय की स्थापना नगर पालिका द्वारा 1931 में की गई। बुंदेलखंड छत्रसाल संग्रहालय आपका बांदा में। बुंदेलखंड क्षेत्र की दुर्लभ वस्तुएं संग्रहित हैं इसमें। मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय आपका लखनऊ में है। 1997 में मोतीलाल नेहरू मेमोरियल ट्रस्ट द्वारा खोला गया था। प्रांतीय हाइजीन इंस्टीट्यूट आपकी लखनऊ में 1928 में। ये आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हैं इसी चैप्टर से संबंधित। पहला है, मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय निम्नलिखित में से कहाँ स्थित है? तो याद रखिए लखनऊ में। क्या होगा? डी ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन दूसरा है, प्रसिद्ध कवि मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा रचित पद्मावत देवनागरी लिपि में लिखी गई प्राचीनतम पोथी उत्तर प्रदेश के किस संग्रहालय में सुरक्षित है? तो याद रखना लखनऊ संग्रहालय में। ए ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है तीसरा, उत्तर प्रदेश में वैज्ञानिक शोध कार्यों से संबंधित वस्तुओं का प्रदर्शन निम्नलिखित में से किस संस्थान में किया जाता है? तो याद रखिए प्रांतीय हाइजीन इंस्टीट्यूट लखनऊ में। बी ऑप्शन सही है।
क्वेश्चन है आपका 4, कुषाण कालीन कला का सर्वश्रेष्ठ संग्रह निम्नलिखित में से किस संग्रहालय में सुरक्षित है? तो ये है आपका मथुरा संग्रहालय में। सी ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन है 5, उत्तर प्रदेश में स्थित भारत कला भवन निम्नलिखित में से कहाँ स्थित है? तो याद रखना वाराणसी में। डी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन 7, उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले में स्थित राहुल सांकृत्यायन संस्थान में किन दुर्लभ वस्तुओं का संग्रह है? तो याद रखना मोहरें, मेदापात, सिक्के। ए ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है 7, उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक प्राचीन संग्रहालय निम्नलिखित में से कहाँ स्थित है? तो यह आपका लखनऊ में। बी ऑप्शन सही है। 8, उत्तर प्रदेश में रानी महल संग्रहालय कहाँ स्थित है? तो याद रखना झांसी में। क्या है? सी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है आपका 9, मथुरा संग्रहालय की स्थापना कब हुई? तो याद रखना 1874 में। ये ऑप्शन सही है। क्वेश्चन 10, पद्मावत की रचना हुई है? तो याद रखिए 1693 में। बी ऑप्शन सही है। तो ये था आपका संग्रहालय से संबंधित चैप्टर। आगे हम बात करेंगे शिक्षा। शिक्षा को देखेंगे उत्तर प्रदेश के परिप्रेक्ष्य में, ठीक है।